जब कुछ हेल्दी खाने का मन हो और झट से बनने वाला हो और डिलीशियस भी हो, स्वादिष्ट भी हो और जिससे हमें एनर्जी भी मिलती हो, या घर में गेस्ट आने वाले हो, सबसे कम समय में बनने वाली और झटपट बनने वाला dhokla, जो कि बहुत ही फेमस है, स्पॉन्जी है और जितना देखने में अच्छा लगता है उतना ही कहीं ज़्यादा ये खाने में स्वाद लगता है और ये झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। चलिए आज हम अपनी रेसिपी में देखते हैं इसको हम कैसे Ghar par asani तरीके से बना सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my YouTube channel delicious pakwaan. मैं सबसे पहले एक बड़ा बॉल लूँगी और उसमें एक चम्मच चीनी डालूंगी और उसमें थोड़ा सा पानी मिलाऊंगी और इसको विस्कर से अच्छी तरह से विस्क करूँगी ताकि चीनी अच्छी तरह डिज़ोल्व हो जाए। ये इसको चीनी को हमने पूरी तरह डिज़ोल्व कर लेना है इसमें विस्कर की हेल्प से। जब चीनी डिज़ोल्व हो जाएगी तब मैं एक टीस्पून है नमक डालूंगी और उसको भी डिज़ोल्व कर लूँगी। ये चीनी और नमक दोनों मैं एक साथ डिज़ोल्व कर लूँगी। अब मैं एक छन्नी लूँगी और उसमें डेढ़ कप उसको छन्नी के हेल्प से बेसन लूँगी, डेढ़ कप वो डालूँगी और उसमें अच्छी तरह से बारीक पाउडर है जो अपना पूरी तरह छान लूँगी। जब ये हमारा बेसन अच्छी तरह छन चुका है और हमें एक फ़ाइन पाउडर, एक अच्छा सा हमें बेसन मिल गया है, तो अब उसमें पानी था जो पानी में ही मैंने ऑलरेडी इसको छान लिया था और इसको विस्कर की हेल्प से थोड़ा मिक्स करूँगी। फिर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हम इसको विस्कर ऐसे चलाते हुए इसको अच्छा सा बैटर बनाना है ताकि कोई लम्ब्स ना रह जाए। जब बिना लम्ब्स के ही हमारा जो dhokla है वो बहुत अच्छा बनेगा। तो इसको अच्छे से सॉफ्टली हमने एक बैटर तैयार करना है। अगर ज़रूरत पड़े तो हम थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं इसको, लेकिन हमने बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना ताकि वो सख्त लिक्विड फॉर्म हो जाए। हमने इसका बैटर इस हिसाब से रखना है कि दो हमें सॉफ्ट लगे और ऐसे इसका अच्छा सा टेक्सचर आ जाए। अभी मैंने एक टीस्पून है हल्दी ली है इसका कलर अच्छा आने के लिए। अब इसमें हल्दी मिलाई है और इसको अच्छे से ये भी पूरी तरह अपने जो बैटर है उसमें मिक्स कर लूँगी। अगर ज़रूरत लगी तो थोड़ा पानी हम और ऐड कर सकते हैं और इसको ऐड करके हम अच्छे से विस्कर की हेल्प से इसको विस्क करेंगे। ये देखो हमारा कितना अच्छा बैटर है बनकर तैयार हो गया। अब इसको मैं दस मिनट के लिए ढक्कन के साथ ढककर रख दूँगी और दस मिनट तक हम चेक करेंगे। दस मिनट के बाद ये देखो कितना अच्छा हमारा जो बैटर है बनकर तैयार हो चुका है। ये बिल्कुल सॉफ्ट लग रहा है, बिल्कुल ही ये हमारे dhokla के लिए जो बैटर है बनकर रेडी हो चुका है।
अब मैं एक टिन बॉक्स लूँगी और उसको अच्छे से ऑयलिंग कर लूँगी। उसको अच्छे से ऑयल करने के बाद जो हमने बैटर अब तैयार करके रखा है, जैसे सॉफ्ट बैटर है, अब उसमें मैं एक से डेढ़ चम्मच eno मिलाऊंगी। eno मिलाने के बाद ये हमारा लास्ट स्टेप है, जब जब हमने फाइनली इसको बॉक्स में डाल के रखना है, तो क्योंकि इसके साथ हमारा जो dhokla बहुत ही स्पॉन्जी और फ्लफ़ी बनेगा, बहुत ही सॉफ्ट बनता है इसके साथ। ये कितना अच्छा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं टिन बॉक्स में सारा बैटर है जो डाल लूँगी और ये हमारा बैटर रेडी हो चुका है। और अब उसके बाद मैं जब सारा टिन बॉक्स में ये बैटर डाल लूँगी, एक कढ़ाई पैन लूँगी और कढ़ाई इसको अच्छे से डैप करने के बाद, ताकि जो हमारा बैटर है एक साथ लेवल बन जाए और हमें पीसीज है एक जैसे मिले।
अब मैं कढ़ाई ली है और उसमें मैंने पानी गर्म करने के लिए रखा है, उसमें मैं स्टैंड रख दूँगी और स्टीम बन रही है अभी। और जो हमारा बैटर है जो टिन बॉक्स में, वो इसमें रख दूँगी और इसको ढक्कन के साथ कवर कर दूँगी कढ़ाई को। अब बीच बीच में हम बीच में चेक भी करते रहेंगे, कई बार पानी सूख जाता है तो पानी हम और डाल सकते हैं स्टीम बनने के लिए, क्योंकि ये स्टीम से बहुत अच्छा बनता है। अब चेक करेंगे, ये मुझे कित अब घंटे से एक घंटा हो गया और मैंने मीडियम पे रखा था, चाकू से चेक करूँगी। ये देखो चाकू हमारा बिल्कुल साफ़ निकला, तो इसका मतलब हमारा जो dhokla है बनकर तैयार हो चुका है। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है और ये फूल भी चुका है, स्पॉन्जी लग रहा है। अब मैं इसको इसकी साइड से इसको रिमूव कर लूँगी और इसको हल्के ऐसे हल ठंडा होने के बाद ही हम ऐसे करेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने के लिए भी रख देंगे। अब मैं प्लेट की हेल्प से इसको ऐसे अपना dhokla है जो बॉक्स से निकाल लूँगी हल्के हाथों से डैप करने के बाद। ये देखो कितना अच्छा हमारा सॉफ्ट है जो dhokla बनकर तैयार हो चुका। ये बहुत ही जल्दी और अच्छी बनने वाली रेसिपी है, खास करके जो मतलब डाइट चार्ट प्लान करते हैं और जो ग्लूटेन फ्री हैं और जिन डायबिटिक हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छा dhokla की रेसिपी है।
अब मैं एक तड़का पैन लूँगी और उससे तकरीबन दो चम्मच कुकिंग ऑयल डालूँगी और गरम तेल गरम होने के बाद मैं उसमें लूँगी mustard seeds, इससे एक से डेढ़ चम्मच, दस से पंद्रह मैं अब कड़ी पत्ता उसमें डाल दूँगी और उसको फ्राई करूँगी। ये फिर उसके बाद मैंने ली चार हरी मिर्च और इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जो हमने गैस की फ्लेम रखनी है थोड़ा मीडियम पे या लो पे रखनी है, क्योंकि जब हम राई डालते हैं तो एकदम ये तड़कती है। अब मैं इसमें डालूँगी चीनी एक चम्मच, और चीनी डालो और छोटा चम्मच नमक। नमक हमने इस हिसाब से लेना क्योंकि हमने पहले भी डाला हुआ है जो हम बैटर जब हमने तैयार किया था।
तो हमने उसकी ताकि बहुत ज़्यादा भी ना हो जाए। अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी करते इसमें पूरा एक कप पानी डालूंगी। ये पानी डालने के बाद इसको जब इसको अच्छे से बॉयल हो जाएगा, इसको बॉयल होने के लिए रख देंगे। पूरा पानी हमने ले लिया, जो सारा मसाला है जो हमने अभी डाला है इसमें वो मिक्स हो जाएगा। थोड़े देर इसको बॉयल आ जाएगा। जब पानी बॉयल आ जाएगा तो उसमें हम lemon juice डाल देंगे, नींबू का रस जो मैंने एक से डेढ़ चम्मच लिया, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अगर नहीं भी डालना चाहते हो तो आप इसको छोड़ सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। अब मैं जो हमारा पानी तैयार हो चुका है सारा जो हमारा dhokla है उसके ऊपर डाल दूँगी। इससे पानी डालने से एक तो इसका सारा मसालों का फ्लेवर आ जाएगा, ये बहुत टेस्ट इसका बढ़ जाता है। और जब जो हमारा पानी अगर एक्स्ट्रा भी है तो वो ये बेसन है जो हमारा सोक कर लेता है। फिर इसको कुछ देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर करना। मेरा चैनल लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब।